सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो जैसे कि bgmi में अभी ए वन रॉयल पास चल रहा है और उसमें आपको भी week7 के मिशन दिखने शुरू हो चुके होंगे। तो ये जो सारे मिशन दिख रहे हैं ये आपको कैसे समझ के कंप्लीट करने हैं, मैं आपको यही बताऊंगा इस वीडियो में। तो स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर लेना और शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो जैसे इस वाले वीक में आपको एक मिशन दिख रहा होगा, finish 10 enemies with SMGs in Erangel in classic mode. तो इसके लिए आपको कौन से मोड में कौन सा मैप लगाना है ये समझ में नहीं आ रहा है, तो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको जाना है लॉबी में, वहाँ पे मैप सेलेक्ट करने वाले ऑप्शन पे जाना है, जिसमें आपको दो मोड दिखेंगे, रैंक्ड और अनरैंक्ड। तो सबसे पहले तो यही क्वेश्चन आता है कि कौन से मोड में आपको मैच खेलना है। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है इन Classic mode, तो इसका मतलब है आपको ध्यान रखना है कि आप सिर्फ Classic mode में ही मैच लगाओ, वरना ये वाला मिशन कंप्लीट नहीं होगा। जिसका मतलब है आप रैंक्ड और अनरैंक्ड दोनों में ही मैचेस खेल सकते हो। अब यहाँ पे बात आती है कि आपको कौन सा मैप लगाना है। तो मैप के लिए आपको सबसे पहले देखना है कि मिशन में कोई मैप का नाम तो नहीं लिखा हुआ, क्योंकि यहाँ पर ही मिशन में बता दिया जाएगा कि आपको कौन से मैप में कंप्लीट करना है। अगर नहीं बताया जा रहा है तो आप कोई सा भी मैप लगा सकते हो Classic mode के अंदर, चाहे वो Erangel, मिरामार, सैनोक, विकेंडी या कोई सा भी मैप हो। बट यहाँ पे कंडीशन ये आती है कि आप Classic mode के अंदर आने वाला ही एक मैप लगाओ। बट अगर आप मिशन में देखोगे तो वहाँ पर पहले से ही लिखा हुआ है Erangel, तो इसका मतलब आपको Erangel वाला ही मैप लगाना है, उसके अलावा कोई सा मैप नहीं लगाना। अब चाहे आप Erangel मैप रैंक्ड में लगाओ या फिर अनरैंक्ड में या फिर थीम मोड के अंदर, सब काउंट हो जाएगा इस मिशन में। जैसे मैंने यहाँ पर Erangel मैप लगा लिया है, अब तो आपको प्लेन में एंटर होते ही किसी भी लोकेशन पर उतर जाना है। जैसे कि मैं यहाँ पर हॉट ड्रॉप कर रहा हूँ तो मुझे एनिमीज़ तो मिलने ही वाले हैं फटाफट और ये मिशन जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। बट मिशन में लिखा हुआ है विद Smgs, तो आपको उतरते ही सबसे पहले बिल्डिंग में ढूंढनी है एसएमजी। और एसएमजी कौन कौन सी गन होती है तो आपको मैं यहाँ पर लॉबी में दिखा देता हूँ। अब जैसे यहाँ पर इन्वेंट्री में जाएंगे तो गन्स के अंदर एसएमजी का एक सेक्शन दिख जाएगा, उसमें आपको जितनी भी गन दिख रही है वो सारी एसएमजी के अंदर आती है। तो जो आपको सारी गन दिख रही है इनमें से एक आपको ढूंढ लेनी है। और जैसे कि मुझे यहाँ पर एसएमजी मिल चुकी है तो मुझे यही गन यूज़ करके एनिमीज़ को फिनिश करना है, जैसे कि मिशन में लिखा हुआ है। और देखो सबसे पहला किल जो अपना एसएमजी का है वो हो चुका है। अब यहाँ पे एक और बात आती है, आपको फिनिश देना है एनिमीज़ को, जिससे कि एक ट्रिक आप यूज़ कर सकते हो, आप किसी का किल चुरा सकते हो। मतलब आप किसी दूसरे एनिमी के नॉक किए हुए बंदे को या फिर अपने टीममेट के नॉक किए हुए बंदे को एसएमजी से फिनिश दे सकते हो, जो कि इस मिशन के लिए काउंट हो जाएगा, क्योंकि मिशन में सिर्फ लिखा हुआ है फिनिश। तो यहाँ पर आपको सिर्फ फिनिश ही देना है एनिमी को एसएमजी से। और ऐसे ही करके टोटल आपको 10 एनिमीज़ मारने हैं, तो 10 मारते ही ये मिशन कंप्लीट हो जाएगा। और एक और बात, आपको इस मिशन की शुरुआत में लिखा हुआ दिख रहा होगा friendboost येलो कलर में, तो इसका मतलब है आपका कोई भी टीममेट जिसके पास आरपी हो वो ये मिशन करेगा आपके साथ टीम में रहते हुए, तब भी ये मिशन आपका पूरा हो जाएगा। इसका सिंपल सा मतलब है अगर आपका कोई भी फ्रेंड जिसके पास आरपी हो और वो आपके साथ मैच खेल रहा है तो वो जिसको भी एसएमजी से फिनिश करेगा तो वो उसके मिशन में तो काउंट होगा ही, साथ में वो आपके मिशन में भी काउंट हो जाएगा।
जिससे दो आरपी प्लेयर साथ में मिलकर ये मिशन जल्दी कंप्लीट कर सकते हैं। और अब मिशंस में जाके चेक कर लेते हैं कि हमारा ये मिशन कंप्लीट हुआ है या नहीं। तो जैसे हम week7 के मिशंस में जाते हैं, हमें ऊपर ये वाला मिशन नहीं दिखेगा और जैसे ही थोड़ा सा स्क्रॉल अप करोगे तो यहाँ पर नीचे की तरफ ये वाला मिशन दिख जाएगा और इसके सामने लिखा हुआ आएगा कलेक्टेड। तो इसका मतलब मेरा ये मिशन हो गया है कंप्लीट। और ऐसे आपका मिशन भी कंप्लीट हो जाएगा बिल्कुल ईजिली। और अगर ये इन्फो आपको हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में bgmi के नए अपडेट और tipsandtricks के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।